हलो मैं हूँ रेखायाद और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई अमोमन 25 या 30 के बाद हर महिला को महीने में एक बार फेशिल तो जरूर करवाना चाहिए इससे बाड़ी काफी रिलाक्स हो जाती है और चहरे पर ग्लो आता है लेकिन बहुत सारी महिलाएं ऐसी होती हैं जो फेशिल करवा तो लेती हैं लेकिन उसके बाद उनके चहरे का ग्लो बड़ी तेजी से चला भी जाता है और फिर वो सोचते रहती हैं कि उनके पैसे बेकार हो गए दरसल आपको पता होना चाहिए कि फेशिल के बाद भी स्किन को काफी देखभाल की जरूरत होती है नहीं तो आप चाहे जितना भी महगा फेशिल क्यों न करवाएं उसका असर जादा दिनों तक नहीं रहता तो चलिए आज हम आपको ऐसी बाते बताएंगे जिससे आपको मालूम चले कि फेशिल के बाद कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए फेशिल करवाने के चार घंटे बाद तक चेहरे को ना धोएं जी हाँ अपनी तवचा को फेशिल में इस्तमाल किये गए प्रोडक्ट्स के फायदे को सोखने दीजिए अगर आपका चेहरा बहुत रूखा लगने लगे तो फेस मिस्ट का इस्तमाल करें और अगर ओली लगे तो अपने चेहरे को ठंडे पानी के छीटे मारें दूसरी गलती ये कि कभी भी फेशिल करवाने के बाद एक्सपोलियेट ना करें अगर आपने फेशिल करवाया है तो चेहरे पर स्क्रब बिल्कुल भी ना करें इससे चेहरा खराब हो जाएगा साथ ही आपको पिंपल्स भी आ सकते हैं फेशल करवाने के तीन से चार दिन बाद स्क्रब करना बहतर होगा फेशल करवाने के बाद स्किन पर फेशल सीरम ना लगाए नहीं तो स्किन सेंसिटिव हो जाएगी इसके अलावा इससे फेशल के बाद आपके चहरे पर पिंपल्स भी निकल सकते हैं आपको फेशल करवाने के बाद कम से कम एक हफते तक चहरे पर सीरम नहीं लगाना चाहिए मेकप तो बिलकुल ना करें जी हाँ ये हर कोई जानता है कि मेकप के आइटम में धेर सारे कमिकल होते हैं ऐसे आइटम यूज करने से आपके स्किन पर बुरा असर पड़ सकता है पेशल करवाने के बाद कम से कम 72 घंटों तक मेकप ना लगाएं हाँ 72 घंटे बीत जाने के बाद आप आराम से मेकप कर सकती हैं साथी चहरे की मसाज भी बिलकुल ना करें टॉप की फेशल एक्सपर्ट्स की माने तो फेशल के बाद मसाज ट्रीटमेंट नहीं लेना चाहिए इससे इंफेक्शन हो सकता है और चहरे पर दाने आ सकते हैं फेशल के एक हवते बाद ही मसाज करवाएं साथी मुहासे को ना खोड़े फेशल करवाने के बाद अगर आपको लगे कि चहरे पर मुहासे निकलाएं हैं और आप उन्हें दबा कर फोड़ना चाहती हैं तो ऐसा बिलकुल भी ना करें ऐसा करने से आपके चहरे पर इंफेक्शन फैल सकता है और साथी साथ चहरे पर दाग भी हो सकते हैं वही केमिकल पील ना करवाएं जी हाँ ये एक ऐसा ब्यूची ट्रीटमेंट है जो काफी सारी महिलाएं करवाना पसंद करती हैं हाला कि अगर इसे आप फेशल के तुरंत बाद करवाएंगी तो आप मुसीबत में पढ़ सकती हैं इससे कॉलाजन ब्रेकडाउन हो जाएगा इससे करवाने के लिए आपको फेशल के बाद दो हफ्तों तक इंतजार करना पड़ेगा साथ ही थ्रेडिंग भी ना करवाएं अगर आपको फेशल और थ्रेडिंग दोनों करवाना है तो पहले थ्रेडिंग करवा लें और उसके बाद ही फेशल करवाएं वैसे भी थ्रेडिंग बहुत ही दर्द भरा प्रोसेस होता है ऐसे में फेशल के बाद स्किन मुलाइम हो जाती है जिसे करवाने पर और भी ज़ादा दर्द होने लगता है इसलिए हमारी सला है कि आप फेशल करवाने से पहले थ्रेडिंग करवाएं फेशल करवाने के बाद धूप में ना निकलें इससे तवचा पर सन बर्ण हो सकता है अगर आपको निकलना जरूरी भी है तो अपने चेहरे को पूरी तरह कॉटन के कपड़े से अच्छी तरह कवर कर ले साथी च्हाता भी ले ले थ्रेडिंग के तरह ही फेश वैक्स मि भी ना करवाएं फेशल करवाने के तुरंत बाद कभी भी चहरे पर वैक्स ना करवाएं क्योंकि फेशल के बाद चहरे की सबसे उपरी तवचा बहुत मुलायम और सेंसिटीव हो जाती है और वो वैक्स से उधर भी सकती है फेश मास्क या फिर पैक का यूज ना करें जी हाँ जब भी फेशल करवाएं तो उसके एक हफते बाद ही कोई फेश मास्क लगाएं अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपके चहरे पर उल्टा असर होगा और आपने जो फेशल करवाया है उसका असर कम हो जाएगा तो फेशल करवाने के बाद ये सारी वो गलतियां हैं जो आपकी स्किन को पहुचा सकती हैं तो इन गलतियों पर ध्यान दे आई होप आपको ये इंफोर्मेशन अच्छी लगी होगी ऐसे ही इंफोर्मेशन के लिए देखते रहे बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिये